विए आपका एक और नहीं वीडियो में उत्रा खंड के इस खूब सूरत गाउं से मेरे गाउं से और अभी लगबग शाम का टाइम हो रहा है और साथी साथ स्वागत है आपका एक और खान पान वाली वीडियो में तो बहुत दिन से आप लोग बोलेते हैं कि कोई खान पान वाली वीडियो बनाओ परफेक्ट खान पान वाली तो आज मैंने सुचा क्यों ना बनाया जाए ब और एक दराती है और यह रिंगाल का एक छोटा सा लठी है तो इन सब चीजहों से उसको निकाला जाता है और जो यह टोकरी है इसमें रखना और बिच्छोगास मैं बता दूँ कि ऐसे बती है यह देखो और अगर गलती से ऐसे ही हाथ इस पर लगिया ना मतलब ऐसे ही तो इस है और चोटे-चोटे दाने भी जाते है और इसका बहुत ही ट्रेश्टी साग बनता है और आज कल सर्दियों के टाइम पे तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया होता है सिहत के लिए और साग बनाना मेरी चोटी बैन हो गया और मम्मी को बहुत अच्छी डंग से आता है मुझे इसे बीच में है अपनी इंगली फजाने पड़ती है और फिर देखो आप कैसे टी है यह लेखो और फिर जो यह कंडाली न जो बिच्च्छु क अंसे इसंको लगाने परता है इसे अगवर और फिर इसको आप एक साट आन से टोगा जाएगा यह डी को और इसमेंनो अनृ इसको भरना पड़ता है यहां पर देखो आप और धीरे भर भर के मतलब इतनी हो जाएगी और फिर इसको टोकरी में रखा जाएगा जाएगा और और पहुती साफदानी से इसको निकालना पड़ता है क्योंकि कहीं हाथ में न चुक जाए यह देखा और इसके काटे चकर आप कैसे काटे हैं इस पर भाई सब्सक्राइब और इसमें भी दो टैप की होते हैं एक तो ऐसी वाली है जो आपको साफ सतरी लग रही है और एक यह वाली होती है यह यह वाली भी बिच्छुगास है तो इसको निकालते हैं जो थोड़ा ऑप होती है तो इसको निकालते हैं जो मतलब साफ सतरी जैसे दिखेंगे गए देख सकते हो यह हो गया और यहां पर देखो तो ऐसे कुछ निकालने हैं और इनको इसमें भढ़ना पड़ता है तो अभी यहां तक भड़ेगी स्कूई कश्य है और अब देखो अब इसके बाद में काम होता है अब क्या करना है जो यह बड़े-बड़े पत्ते होते ना तो इनको काटना पड़ता है और यह देखा तो में हमारे यहां इसका साग बनता है जो में यह इसका साग बनता है और यह हुँने इस तो में इतना है और जेए उसके पत्ते हैं उसको फैक देते म tiếpर्ért है बहुत जगों में अशीना इस बेख आए कि पतों ठोन वेसे घाते मतलब बहुत अलग जोग अलग यहां अलग भंसे बना जाता है कि मतलब इसके जो बड़े बड़े पते हैं थोड़ों बचाए रखें वैसे दिखो बड़े जो मैं बड़े पते हैं उनको निकाल देते हैं भाटा देते । एस साइड दिखो हैं उनक्व निज PHIL पते हैं फिर इसको ऐसे करके इसमें डालना है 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 हूं कि अब और बिच्रुगास का जो बी एरिया है ना कि लुगवग यही hacer क zrobić और हमारे पहाड़ों में जो बिच्रुग कास होता है वो लगवग राती के टाहिम पर बनाया जाता है मेंली工作 में से intent यह देखो वह लगभग इतनी कंडाली निकल गई है बिच्छु भास निकल गई है और साथ में इसका आपको इंग्लिस नेम भी यहां पर दिख़ा होगा तो यह है और यहां पर चोड़ी बहन लगी विया और निकालने कर जो यह टोकरी है यह बनी हुई है वह रिंगाल से ज है यह देखो आप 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 पर साइड तो जितना भी बिच्छु कास था मतलब जो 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 तोड़ा सॉप्ट सॉप्टी वह लगभग निकल गई है और अब इस खेद में से निकालने हम लोग यहां पर देखो यह चाची जी भी गाई को अपने घर ला गई है तो जैसे श्याम का टाइम होता न वैसे गाई भी घर आ जाती है वह यहां देखो घर लाना स्टार्ट करते हैं लोग तो चलो फाइनली हमारी कंडाली निकल के रेडी हो गए तो यह देखो इतनी हम लोगों ने कंडाली नि अधिक जो भी हम लोगों को निकालने है और जो भी हमारे पालक और राई के खेत है ना वह हमारे नीचे सारे मतलब गउसाला सारे हैं तो वहां चाहर से निकालना है कंडाली तो विसे निकल गई ये देख सकते हो कंडाली हम लोगों निकाल दिया और अब निकालते हैं हम लोग पालक तो चलो निकालते हैं स्टार्ट करते हैं तो चलो फाइनली हम लोगों का पालक भी निकल गया और अब धनिया और अब निकालते हम लोग धनिया मतब जो लास्ट इसकी प्रोसेस होते है निकालने की इसमें जो हरा मिलता है यहां पर यहां पर से अब धनिया निकालते हैं और इन तीन जियुमें सबसे नजदीक है यह धनिया錫, क्योंकि कंडाली एपम आगे साइड गे थे और पालक भी हमारा नीचे गौसाला साइड है और यहीं पर है बस यह हरा क्योंकि धनिया तो ऐसा है ना कि डेली यूज बात है मतलब डाल में डालने के लिए रेगुलर दो बैर के डाइप है तो इसलिए आप देको नजदी किया इतना धनिया भी निकल अब जाए चलते हैं इसको अब अब इसके उपर में सब एक अब तो इस तो इस निकाल दिया है बिच्छू गास हो गया पालक हो गया और हरा दनिया हो गया तो चलो गए बाहर अंधिरा भी हो गया और मा भी आ गई है गौसाला से बाकी अब बनना इस्थार्ट होता है और यहां पर देखो इस पतेले में बनेगी हमारी कंडाली कंडाली का साग तो इसमें पानी रखा हुआ है पानी और नमक यहां पर हम लोग थोड़ा हल्दी हो गस्फशन और तैकि उसके काटेना मुँपे लगेना तो इस जात से सब गलना है यह बढना को फाकी पालक हो गया और कंडाले हमने यहां पर रखनी है कि एफ़ बनने हैं पूरी रखने है और इसको पूरा कलाना है जब तक पूरा स्फो नोंग हो जाए कर ऊच को और लगबक इसको आदे गिन अटए तक पूरा गलाणा आप जब तब तक कि पूरा सॉप नोय और पाघ जोए और आब इसको का शिरम कर देख्रें और शोड़ हो और राए तो अब हमारे यह पहरे टाइम उसको चेकते रहें तो अभी देखो इसके पूरे जो काटे ना वह अभी दिखाए रहें आप इस साधे उनको पूरा गल्ले जाना होई लंक से कि हम दूसरी बारे इसको खोल दाएं तो अब लगभग यह गल्ली रहा है लगभग और जो कंडाली के टेहनी रहते हैं तो वो थोड़ा मोटे रहते हैं तो इस वज़ों से ऐसे करना पड़ता है ताकि वो पूरा मतलब गल जाए तो चलो गए और इसके बाद ने यहां पर आ के साथ खोल आ है जो और जो कंडाली का साग रहा हुता है वो थोड़ा गाड़ा बनता है कि अब इसक्राइब ने लगाए तो तड़का भी एक अलगी इस्टैल में लगाया जाता है अब थोड़ा टाइम बचा हुए इसमें तो जैसे ही होगलता है ना उसके के बाद इस पे तर्का लगता है उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट तिंग जो लाल मिर्च है ना बंदब सुकी वी लाल मिर्च तो उनको बोना जाता है तो उनका स्वात भी भाई अल्टिमेट आता है बहुत ही टेश्टी और यह देखो गए अब ना यह पूरा देखो मस्से कल गया है और अब इसके बाद होती है तड़के की तैयारी और इस पे इतनी प्यारी खुसबारे ना धनिये की हो गया लैसून हो गया इसकी बहुत ही अच्छा और कंडाली की और अब इसके उपर से धनिया भी पड़ेगा और अब देखो गया एक तो हमने थोड़ा सा धनिया पहले ही गला दिया था मलब कंडाली के साथ और एक यह थोड़ा बाद में डाला है ऐसा कुछ करते हैं वाकि यहां पर तड़कावाने की पूरी तियारी हो लिए यह देखो तो ऐसे इसका अलग से तड़का लगता है औ अबर मैंने बताया था ना परसों की वीडियो में की अमने जो मिर्च है वो यहां पर राता है यहां पर से कुछ मिर्च निकालते हैं साथे साथ जो तड़का लेगा उसी के साथ मिर्च भी भूनते हैं इसमें और जो यह लाल मिर्च होती है यह स्वाद में चार चान लगा देते हैं इतने टेश्टी होते हैं और इसके बाद लगता है तड़का यह लेको यह मां के हाथ में है सर्सों के बीच का तड़का जो की सबसे इंपॉर्टन है और यह तड़का सबसे बैसे सबसे मलब जो स्वाद दैनक हो यह तड़का देता है और अगर यह अब कोई खा लेना इतना ज़्यादा स्वादिश्ट होता है अब तो इसका स्वाद पे तो भाई साब तो बस हमारी कंडाणी बन के रिड़ी हो गई है आप तब तयारी है खाना मतलब चांवल बनाने की तो अब कि अब कुछ देर में हमारे ना रेटी और फिर घाते हैं तो अब का दे टेम रेटी आपि तो अब खाटे वे जो कुछ नहीं आद रिख कंडाली है तो अब खाटे में यहाँ पर यह मूढ जो असया पनी थाली रेडी हो गई और भी मुव में तो इतना पानी आ रहे ना ओई-ओओ-ओओ क्या बताएं एकसाइटिड बगी खाना को ना खाते हैं चलो खाना खाते हैं और फिर मिलते हैं आप और यह मेरी माँ ने बनाया है इस्टेंडल वाली कनाई है कि फाइनली खाना भी कंप्लेट हो गया है और काफी मस था बनावा कैसे बनावा बढ़िया बहुत ही अच्छा था बना रहा और आई होप आपको यह वीडियो पसंद आए होगी और वैसे न मैंने सोचा है कि महिने म एक दो तो तीन लगवा परफेक्ट खानपान वाली वीडियो होनी जे क्योंकि उसे ही रहता है मतलब खानपान पहाड़ों का खानपान दिखाना वाकि आई होप आपको यह वीडियो पसंद आगी वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जुरूर करें और अगर आपको आपको अगली किसी नई वीडियो में तब तक लिए हसते रही है और अपना ध्यान रखिए अपना ध्यान रखो